Hello, good morning. अच्छा, कल आपने अपने सब्जेक्ट का इंट्रोडक्शन लिया था, याद है सब्जेक्ट क्या था? हाँ, अभी भी आधे बच्चे ईबीसीएल बोल रहे हैं। हाँ, ECIPL। जो अपना ईबीसीएल है ना, वो ईबीसीएल कहाँ पर है? ईबीसीएल ओल्ड सिलेबस का था, ठीक है। इसका फुल फॉर्म क्या था ओल्ड सिलेबस में? Economic, business and commercial laws. लेकिन अभी हमें कैसा पढ़ना है? न्यू सिलेबस वाला। तो जो न्यू सिलेबस वाला है उसमें अपने सब्जेक्ट का क्या नाम है? ECIPL। अच्छा, EC का फुल फॉर्म इकोनॉमिक एंड, हाँ यहाँ पर है इकोनॉमिक, C से क्या है? कमर्शियल, और IPL क्या है? इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी और लॉज। अच्छा, कल हमने इसमें इंट्रोडक्शन के बारे में बात की थी। ये बताओ सबसे पहले लॉ क्या होता है? हम्म, हमने कुछ एग्जाम्पल भी लिए थे खून खराबे वाले। आप सबको रियलाइज हो गया कि ऐसे खून खराबे नहीं करना है। तुम वापस आ गई स्वर्ग से। <laughs> हाँ, तो आप सबको रियलाइज हो गया होगा कि खून खराबे करने हैं क्या, खून खराबे हमें नहीं करने हैं। अगर आपने ऐसा कोई काम किया है तो सिचुएशन में क्या हो जाएगा, आपके ऊपर लायबिलिटी आ जाएगी, और जो आपके ऊपर लायबिलिटी आएगी, अगर आपने ऑफेंस कैसा किया होगा, काफी सीरियस ऑफेंस किया होगा, तो उस सिचुएशन में जो आपके ऊपर लायबिलिटी आएगी वो लायबिलिटी कैसी आएगी? सीरियस आएगी ना। अब जैसे उसने उसको मार ही दिया था तो लायबिलिटी कैसी आएगी, उसको भी कहाँ जाना होगा, उसको भी जेल जाना होगा, इम्प्रिजनमेंट, ठीक है। लेकिन अगर आपने कोई ऑफेंस ऐसा किया है जो एकदम ठीक है नॉर्मल है, तो उस केस में आपके ऊपर क्या आ जाएगी पेनल्टी, छोटी मोटी पेनल्टी लाइक फाइन आ जाएगा, पर पेनल्टी तो आएगी ना, बच जाओगे क्या आप? नहीं। तो क्या हम कह सकते हैं लॉ क्या होता है? एनी रूल्स एंड, बोलो ना, एनी रूल्स एंड रेगुलेशंस। अच्छा, ये लॉ कौन बनाता है? हाँ, बहुत अच्छे, रिवाइज किया था घर पे जाके। सबसे पहले, सबसे पहले क्या होता है? स्टेप वन बताओ। बिल। सबसे पहले होता है बिल। इसके बाद ये बिल भरने जाते हैं हम पानी का। ये बिल जाता है दोनों हाउसेस ऑफ पार्लियामेंट में, कौन कौन से? लोकसभा और राज्यसभा। इसके बाद में ये बिल कहाँ पे जाता है? प्रेसिडेंट के पास में। प्रेसिडेंट नखरे वखरे करके इसको क्या करता है? असेंट देता है। और असेंट के बाद में ये लॉ, लॉ फाइनली बन जाएगा एक्ट में। बिल फाइनली क्या बन जाएगा? एक्ट, ठीक है। तो क्या हम कह सकते हैं लॉ क्या हो गया? Any rules and regulations which are formulated which are formulated, और फॉर्मुलेट होने का ये प्रोसेस है। और ये जो हम फॉर्मुलेट कर रहे हैं, ये फॉर्मुलेट आप करोगे तो अल्टीमेटली यहाँ पर हम क्यों बना रहे हैं उसको, क्या रीजन था? गवर्न करने के लिए। क्या रीजन है वहाँ पे आप क्या करना चाहते हो? गवर्न करना चाहते हो। क्या गवर्न करना चाहते हो? क्या चीज? किसी भी एक्टिविटी को। अब जैसे यहाँ पर हमने कल किसको कंट्रोल किया था? नेहा के गुस्से को कंट्रोल किया था ना। तो आप किसी भी एरिया, किसी भी एक्टिविटी को या किसी भी प्रॉब्लम को कंट्रोल करना चाहते हो तो आप उसके लिए क्या बना दोगे? लॉ। अच्छा, कल हमने इकोनॉमिक लॉ भी डिस्कस कर लिया था। क्या होता है इकोनॉमिक लॉ? क्या होता है इकोनॉमिक लॉ? अच्छा, हम्म, एक सेकेंड, हाँ बोलो क्या हुआ? ये दादागिरी नहीं करनी है यहाँ पे। चलो देखो, सबसे पहले हमने लॉ में क्या देखा एक बार वापस से बता दो। हम्म, हाँ, रूल्स एंड रेगुलेशंस जो भी आप फॉर्म करते हो किसी भी एक्टिविटी को गवर्न करने के लिए। एंड then हमने क्या बात की थी, जो भी बिल है वो बिल कहाँ पास होगा? लोकसभा और राज्यसभा में। फाइनली वो कहाँ जाएगा? प्रेसिडेंट के असेंट मिलेगी, एंड असेंट मिलने के बाद वो किसमें चेंज हो जाएगा? एक्ट में चेंज हो जाएगा। ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट हमने क्या बात की थी? नेक्स्ट हमने बात की थी with regard to economic law. अपने सब्जेक्ट में जो फर्स्ट टॉपिक है वो कौन सी लॉ है? इकोनॉमिक लॉ ही है। तो अब यहाँ पर अगर हम बात करते हैं किसके बारे में, इकोनॉमिक लॉ के बारे में, तो एक चीज बताओ, क्या हम दोनों को कंबाइंड करके पढ़े या पहले हम इंडिविजुअल टर्म पढ़े? क्या हमने इंडिविजुअल लॉ का मीनिंग पढ़ लिया? क्या हमने इंडिविजुअल लॉ का मीनिंग पढ़ लिया? अब हमें कंबाइंड करके पढ़ना है। नहीं, घर नहीं ले जाना है। चलो सुनो यहाँ पे। अच्छा एक चीज है ना, सबको पता है अपन को मार्क्स जितने चाहिए होते हैं पास होने के लिए, इतने 40 चाहिए होते हैं। ठीक है, तो अब यहाँ पर आपको 40 चाहिए इंडिविजुअल सब्जेक्ट्स में, और अगर हम लोग बात करें एग्रीगेट की तो वो आपको कितने चाहिए होते हैं? एग्रीगेट आपको चाहिए होता है 50%। कोई एक स्टूडेंट है जिसके है ना 400 में से मान लो 300 आ गए, जिसके 400 में से कितने मार्क्स आ गए? 300 आ गए, क्या वो पास हो गया?
अच्छा, अगर तुम्हें सिर्फ ये इंफॉर्मेशन अवेलेबल है, क्या तुम बोल दोगे हाँ वो पास हो गया? तुम बोल ही नहीं सकते। क्यों? क्योंकि हमें यहाँ पे सिर्फ जो डेटा अवेलेबल है वो डेटा कौन सा अवेलेबल है? एग्रीगेट का। अगर आपको इंडिविजुअल नहीं पता, मान लो उसके तीन सब्जेक्ट में एग्जेम्पशन थी और एक सब्जेक्ट में बेचारे के कितने थे, एक सब्जेक्ट में थर्टी नाइन रह गए और बाकी तीन सब्जेक्ट्स में उसके मार्क्स ये आए हैं। मैं एग्जेम्प्ट पेपर की बात नहीं कर रही, ठीक है। अगली बार तुम सीएस बन गए, ये बता दो, तुम्हें पेपर देने भी नहीं पड़ेंगे, तुम एग्जेम्प्ट भी हो गए, स्टिल तुम अभी भी पास हुए क्या? स्टिल तुम पास नहीं हुए, तो तुम्हारे छह महीने लगेंगे ही ना, कुछ भी कर लो तुम। तो क्या हम कह सकते हैं सिर्फ एग्रीगेट के बेसिस पे आपको कुछ बेनिफिट मिलेगा? कुछ तो बेनिफिट मिलेगा, पर इंडिविजुअल रह गया तो अल्टीमेटली आप फेल हो। तो इसीलिए जब भी हम कोई भी चीज पढ़ते हैं ना, तो क्या हमें डायरेक्टली एग्रीगेट पे कूदना है क्या जाके भाग भाग के? नहीं, हमें पहले किस पे ध्यान देना है? फर्स्ट फोकस रहेगा इंडिविजुअल। तो यहाँ पर भी जब आप क्या पढ़ रहे हो, ऐसा कोई भी टॉपिक पढ़ते हो जहाँ पर एक से ज्यादा टर्म्स हैं, जहाँ पर एक से ज्यादा टर्म्स हैं, तो वहाँ पर आपको क्या करना होता है, कभी भी पहले उस पूरे वर्ड का मीनिंग नहीं देखना होता है, हमें क्या करना होता है, उसको इंडिविजुअली ब्रेक कर करके पढ़ना होता है। तो सबसे पहले अगर हम लोग बात करें तो सबसे फर्स्ट क्या रहेगा यहाँ पे, हमने लॉ का मीनिंग देख लिया। अब उस लॉ के मीनिंग को आपको फिट करना है, कहाँ पे फिट करना है, इकोनॉमिक में आपको फिट करना है। किसके मीनिंग को? लॉ के मीनिंग को आपको कहाँ पर फिट करना है, इकोनॉमिक में आपको फिट करना है, ठीक है। तो अब है ना, इस सिचुएशन में अगर हम इसको यहाँ पर ऐड करते हैं तो अब आप बताओ कि इकोनॉमिक लॉ कैसे बनेंगे। सबसे पहले तो आपको मीनिंग बताना होगा इकोनॉमिक का। बताओ इकोनॉमिक का क्या मीनिंग होगा? इकोनॉमिक एक्टिविटी आ सकती है यहाँ पर कोई भी टाइप की। क्या यहाँ हम ये बोल सकते हैं कि इकोनॉमिक मतलब जो रिलेट करेगा किससे? इकोनॉमिक मतलब जो पूरी इकोनॉमी से रिलेट करेगा। अब पूरी इकोनॉमी से अगर वो रिलेट करता है तो क्या हम उसमें कह सकते हैं तीन जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट्स उसके कौन-कौन से रहेंगे? फर्स्ट टॉपिक क्या था हमारा? प्रोडक्शन। सेकंड क्या है? डिस्ट्रीब्यूशन। एंड थर्ड क्या है? कंजप्शन।
तो प्रोडक्शन, डिस्ट्रीब्यूशन एंड कंजम्पशन, ये तीनों किससे रिलेट करते हैं? ये तीनों किससे रिलेट करते हैं? इकोनॉमिक्स से रिलेट करते हैं। तो अब यहाँ पर ये तीनों एक्टिविटीज अगर आप लोग कर रहे हो, ये तीनों एक्टिविटीज अगर आप लोग परफॉर्म कर रहे हो, तो क्या हमें यहाँ पे रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाने की जरूरत होगी या जरूरत नहीं होगी? रूल्स एंड रेगुलेशन बनाने की आपको जरूरत होगी। अच्छा, जैसे फॉर एग्जाम्पल एक कंपनी है, ये कंपनी मान लो कौन सी कंपनी है? एबीसी लिमिटेड। कौन सी कंपनी है? ABC limited. अब ये कंपनी जो है इंडिया में इनकॉर्पोरेट हुई है, कौन से एक्ट में बनेगी? कंपनीज एक्ट में, ऑब्वियसली कंपनी है तो। अब ये जो है आप इसको क्या ऐसा रेस्ट्रिक्शन लगा सकते हो क्या इसके ऊपर? क्या आप किसके ऊपर ऐसा रेस्ट्रिक्शन लगा सकते हो कि इंडिया से बाहर जाने की तो जरूरत है नहीं? अच्छा, जा तो वैसे भी नहीं रही है, उड़ के जाएगी क्या? इंडिया से बाहर जाने की जरूरत मतलब इंडिया के बाहर ट्रांजैक्शन करने की जरूरत तुम्हें नहीं है। तो क्या ये चीज सही है? तुम्हें याद है 1991 में कुछ आया था, एक सिलेंडर आया था। कौन सा सिलेंडर? <laughs> क्या? इकोनॉमिक सिलेंडर, इकोनॉमिक रिफॉर्म्स का सिलेंडर, ठीक है। हाँ, तो अब यहाँ पे कौन सा सिलेंडर आया था? इकोनॉमिक रिफॉर्म्स का सिलेंडर आया था। कौन से ईयर में आया था? 1991 में आया था। अब है ना, इस सिचुएशन में तीन पार्ट्स हैं यहाँ पे। एल से क्या है? लिबरलाइजेशन। पी से क्या है? प्राइवेटाइजेशन। और इसके अलावा जी से है ग्लोबलाइजेशन। क्या मीनिंग होता है इन तीनों का? Liberalisation, privatisation, globalisation. किसी चीज को आप लिबरल कर रहे हो, हमें वही पूछ रही हूँ ना, किसी चीज को आप लिबरल कर रहे हो उसका क्या मतलब है? हाँ, एक होता है टर्म स्ट्रिक्ट और एक होता है टर्म लिबरल। तो अगर मैं किसी चीज को बोल रही हूँ कि मुझे लिबरल करना है, तो लिबरल करना है का मतलब मैं वहां से स्ट्रिक्टनेस को हटा रही हूँ या बढ़ा रही हूँ? मैं वहां से स्ट्रिक्टनेस को रिमूव कर रही हूँ। अब है ना, तुमने सुना होगा पहले के टाइम पे जो भी कंपनीज बनती थी या इंडस्ट्रीज बनती थी या फैक्ट्रीज बनती थी, उनको क्या करना होता था? गवर्नमेंट से बहुत सारी परमिशंस लेनी होती थी, बहुत सारे लाइसेंसेस लेने होते थे। उन्हें क्या करना होता था? गवर्नमेंट से बहुत सारे परमिशंस और बहुत सारे लाइसेंसेस लेने होते थे। कब? पहले, जब सिलेंडर नहीं आया था, ठीक है। तो अब इस सिचुएशन में कोई भी अगर मान लो आपको कोई यूनिट एस्टैब्लिश करनी है, तो हम वैसे ही डर नहीं जाएंगे, इतनी मगजमारी कौन करेगा, इतना पैसा लगा दो, इतना टाइम लगा दो, और मान लो, मान लो गवर्नमेंट जो है वो नकचढ़ी निकल गई। नकचढ़ी मतलब <laughs> हाँ चिड़चिड़ी, हाँ चिड़चिड़ी। अब वही आपने कुछ उल्टी सीधी गलती कर दी होगी छोटी मोटी, और मान लो उनको हाँ गुस्सा आ गया, आपको नहीं दिया अप्रूवल, तो आपका टाइम भी इतना लग गया, टाइम भी लग गया, लेकिन आपको अप्रूवल मिला क्या? आपको अप्रूवल नहीं मिला। तो बहुत सारे लोग क्या करते थे, छोटे मोटे लोग तो ये देख के कि यार इतनी सौ परमिशन लेनी पड़ेगी। अच्छा ऐसा होता है ना, अगर हमें कहीं जाना होता है तो कभी कभी तो हम मम्मी से बिना पूछे ही क्या कर देते हैं, मना कर देते हैं। क्यों? कि मैं पता है पूछेंगे तब भी मना ही करने वाली है, तो क्या ये सेंस है, तो उनसे बिना पूछे हम क्या बोल देते हैं, मम्मी नहीं मान रही है। तो वैसे यहाँ पे बहुत सारे जो इंडस्ट्रीज वाले थे वो क्या सोचते थे, अप्रूवल्स मिलने तो वैसे नहीं वाले हैं, छोड़ो यार भाड़ में जाओ, बनाते ही नहीं है। पर क्या ये चीज हमारी इकोनॉमी के लिए सही थी क्या? ये चीज हमारी इकोनॉमी के लिए सही नहीं थी, क्योंकि हम क्या चाहते थे, डेवलपमेंट करना। जब लोगों को आप इस तरीके से रेस्ट्रिक्शन लगाओगे तो क्या वो डेवलप हो पाएंगे? नहीं। तो इसीलिए गवर्नमेंट ने क्या बोला है, अब एल में क्या था, लिबरलाइजेशन करते हैं। इसका मतलब कि जितनी भी लाइसेंसेस और परमिशन की रिक्वायरमेंट है ना, सब पे मत लगाओ। जो कुछ होता है ना अजीबो गरीब लोग जो कुछ टाइप के स्पेशल जूसेस बनाते हैं, अल्कोहलिक ड्रिंक्स और ये सारी चीजें हो गई, उसमें एटॉमिक एनर्जी से रिलेटेड हो गया। तो अगर ऐसी टाइप की चीजें हैं उसके लिए आप क्या रख लो, लाइसेंस। बाकी जो बेसिक अच्छे अच्छे आदमी अच्छे अच्छे काम कर रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं वो बुरे हैं, बट ठीक है वो थोड़े से एरियाज वैसे हैं। तो अगर ऐसे टाइप के बेसिक बेसिक काम है तो क्या वहां पर आपको परमिशन या लाइसेंसेस की रिक्वायरमेंट है क्या? वहां पर आपको लाइसेंस की रिक्वायरमेंट नहीं। तो इसीलिए हमने क्या बोला, लिबरलाइजेशन में लाइसेंसिंग को क्या किया गया, कम किया गया। अच्छा सेकंड क्या टर्म था? सेकंड टर्म था पी। पी में क्या है, प्राइवेटाइजेशन का मतलब प्राइवेट सेक्टर को प्रमोट करना। पहले के टाइम पे बहुत सारी चीजें किसके कंट्रोल में थी, गवर्नमेंट या हम कह सकते हैं पब्लिक सेक्टर के कंट्रोल में थी। पर आपने सुना होगा गवर्नमेंट में बहुत ज्यादा करप्शन होता है, बहुत डिले होता है। एक तुमने वर्ड पढ़ा होगा इकोनॉमिक्स में, रेड टेपिज्म। रेड टेपिज्म में यही होता है कि वहां पर डिसीजन मेकिंग इतनी स्लो होती है, टालते रहोगे टालते रहोगे, होगा करप्शन, ब्राइबरी। तो इन सब चीजों की वजह से प्राइवेट सेक्टर में जो भी इंडस्ट्रीज थी वो कैसी हो गई थी, एकदम सिक। सिक मतलब बीमार। बीमार कैसे, फीवर नहीं हुआ था, प्रॉफिट्स नहीं हो रहे थे, कंटिन्यू लॉसेस में जा रही थी, डेवलपमेंट नहीं हो रहा था। तो इसीलिए क्या बोला है यहाँ पे, किसको इन्वॉल्व करो, प्राइवेट सेक्टर को। तो सिलेंडर का पी क्या है, प्राइवेटाइजेशन, ठीक है, प्राइवेट सेक्टर को हम लोग लेकर आए थे। एंड then finally जी, जी क्या है, ग्लोबलाइजेशन। क्या बोला है, बाहर निकलो थोड़ा, मम्मी बोलती है ना घर से बाहर निकलो, क्या पड़े रहते हो घर ही घर में। पर अगर तुम निकल गए गलती से, मेरे से बिना पूछे तो निकल मत जाना, और घर पे सात बजे से पहले तुम अंदर चाहिए हो, सात बजे से एक सेकंड भी बाहर रहे तुम बाहर ही रहना, आने की जरूरत नहीं है, पापा को बता देंगे, फिर तुम पिटना, फिर ये करना वो करना। तो ऐसी सारी चीजें। तो यहाँ पर भी हमने इंडिया को क्या बोला है कि कब तक तुम अपने घर में छुप कर बैठे रहोगे, क्या करो, ग्लोबल लेवल पे जाओ। तो क्या हमने प्रमोट किए और ज्यादा एक्सपोर्ट्स, और ज्यादा इंपोर्ट्स, और इसके अलावा क्या हम इन्वेस्टमेंट भी ले सकते हैं बाहर से और इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं क्या? इन्वेस्टमेंट में जैसे फॉर एग्जांपल मान लो अगर बाहर की कंपनी है तो क्या मैं वहां पे शेयर्स खरीद सकती हूँ क्या? बिल्कुल खरीद सकते हैं। तो अब ये सारी चीजें किसमें प्रमोट की गई? ग्लोबलाइजेशन में। तो ये हमारे सिलेंडर के तीन पार्ट्स हो गए, कौन कौन से? लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन। लेकिन अभी जैसे हमने एग्जाम्पल लिया, हमने आपको परमिशन तो दे दी है, यहाँ पर आपको मम्मी ने क्या परमिशन दी थी? बाहर तो तुम चले जाओ, मैंने ही बोला है, लेकिन रेस्ट्रिक्शन लगाई नहीं लगाई है? क्यों? क्योंकि अगर तुम्हें हंड्रेड परसेंट छूट दे दी जाए, तुम इतने अच्छे बच्चे हो क्या, तुम रहोगे कंट्रोल में? हाँ बोल रहे हो। <laughs> देखो सबको पता है सब कैसे हैं। हाँ, तो जो मना कर रहे हैं ठीक है, इतने ऑनेस्ट हैं, जो हाँ बोल रहे हैं ठीक है। हाँ, तो यहाँ पर बेसिकली हमें कुछ ना कुछ रेस्ट्रिक्शन तो लगाने पड़ेंगे। अब कहीं मान लो आप बाहर चले गए, मम्मी ने आपको बोल दिया बाहर चले जाओ, और वहां पर आपने लड़ाई कर ली, किसी का सर फोड़ दिया, तो वो सारी चीजें हमें नहीं करनी है। इसीलिए ये सब चीजें अलाउ तो कर दी। अच्छा, क्या हम कह सकते हैं ये सब कुछ इकोनॉमिक्स में आता है, नहीं आता है? ये सब कुछ इकोनॉमिक्स में तो अल्टीमेटली आता ही है। अब आपने ये सारी चीजें कर ली, लेकिन ये सारी चीजों के लिए रेगुलेशन चाहिए या नहीं चाहिए? जल्दी बताओ। ये सारी चीजों के लिए भी आपको क्या चाहिए? रूल्स एंड रेगुलेशंस चाहिए। तो जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हम बनाएंगे, किसको रेगुलेट करने के लिए? इकोनॉमिक एक्टिविटी को रेगुलेट करने के लिए, वो सारे रूल्स एंड वो सारे रेगुलेशंस क्या हम कह सकते हैं कि वो किसका पार्ट बनेंगे? वो कौन सी लॉ है? Economic law. तो अब इकोनॉमिक लॉ के डेफिनेशन हम कैसे लिखेंगे? इकोनॉमिक लॉ के definition, any law which is formulated to regulate, बोलो, any law which is formulated to regulate economic activities, formulated to regulate economic activities, ऐसी लॉ को हम कौन सी लॉ बोलेंगे? Economic laws. Such law is known as economic law. क्या कोई डाउट? ठीक है, तो ये हमारा हो गया इकोनॉमिक लॉ। एग्जाम्पल, अभी हमने बात की ग्लोबलाइजेशन की, ग्लोबल लेवल पे जाने की। इसके लिए जो हमारी लॉ बनी हुई है वो लॉ कौन सी है? फेमा। फेमा का फुल फॉर्म, फेमा है फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट। कौन सी एक्ट है? Foreign exchange management act. अभी जैसे हमने बात की, आप क्या करोगे? एक्सपोर्ट करोगे, आप क्या करोगे? इंपोर्ट करोगे, आप क्या करोगे? इन्वेस्टमेंट करोगे। क्या ये सब चीजों में रुपीज लेकर जाओगे, चल जाएंगे? तुम बाहर गए हो पढ़ाई करने के लिए और वहां के कॉलेज में तुम क्या दे रहे हो? चिल्लर। चलेंगे क्या? वो क्या बोलेंगे, या तो हमारी करेंसी दो भाई हमें, या फिर क्या करो, डॉलर लेकर आओ। तो ये सारी चीजों के लिए आपके पास में कौन सी लॉ है? फेमा। तो FEMA is a type of economic law. क्या समझ में आया इकोनॉमिक लॉ पूरा? ठीक है। तो हमें जो अपना फर्स्ट टॉपिक है, फर्स्ट टॉपिक जो है हमारा कौन सा, इकोनॉमिक लॉज, वो कितने मार्क्स का है? 60 मार्क्स का वो टॉपिक है। अब एक बार यहाँ देखो, पेपर का नेम देख लो। अच्छा ये पेपर याद है ना कौन से ग्रुप में है? ग्रुप 2 में है। और पेपर नंबर किसी को 7 तो नहीं ध्यान है? 7 लास्ट वाला है, मतलब EBCL जो था ना वो ओल्ड सिलेबस में वो 7 था और अब ये 6 है। क्योंकि गुड न्यूज क्या है तुम्हारे लिए, एक पेपर क्या हो गया है, एक पेपर कम हो गया है। अब यहाँ पे इसका इंडेक्स देखो। सबसे पहले जो हमारा पार्ट ए है, पार्ट ए इकोनॉमिक लॉज, ये जो है वो कितने मार्क्स का है? 60 मार्क्स का है। ये कितने मार्क्स का है? 60। अब देखो यहाँ पर जो लॉज हैं, अब ये लॉज फर्स्ट से लेकर और सेवेंथ तक, फर्स्ट से लेकर और सेवेंथ तक, ये लॉज कौन से वाले हैं? फेमा के। अभी हमने एग्जाम्पल लिया ना, फेमा का full form foreign exchange management act. तो ये जो बिगिनिंग वाले सारे लॉज हैं, ये सारे लॉज कौन से हैं? फेमा के हैं, ठीक है। इसके अलावा ये कुछ एडिशनल लॉज हैं जो हमें यहाँ पर देखने हैं। तो यहाँ पर कितने चैप्टर्स हैं? टोटल 14 चैप्टर्स हैं। और इसके बाद में अगर हम लोग बात करते हैं रिमेनिंग जो पोर्शन है, रिमेनिंग वाला हमारा कौन सा है? इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी लॉज। उसमें सिर्फ कितने चैप्टर्स हैं? उसमें सिर्फ 20 चैप्टर्स हैं। और ये 20, सॉरी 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 सॉरी, हाँ गलती हो गई, उसमें सिर्फ कितने चैप्टर्स हैं? 6। टोटल कितने हो गए? किसी को हार्ट अटैक तो नहीं आ गया? सिर्फ 20 चैप्टर्स, 14 पहले पढ़ने हैं, 20 यहाँ पे पढ़ने हैं। नहीं नहीं नहीं, पहले टोटल 24 थे, अब यहाँ पर भी चैप्टर्स कम कर दिए गए, तो तुम्हें 4 चैप्टर्स वैसे ही कम पढ़ने हैं। तो यहाँ पर सिर्फ कितने चैप्टर्स हैं? 6 चैप्टर्स हैं। और उनका कितना वेटेज है? उनका वेटेज है 40 मार्क्स। अच्छा ये तो ज्यादा बेनिफिशियल किसको पढ़ना होगा?
एक चीज होती है, हाँ एक चीज होती है हमारी एफर्ट टू रिवॉर्ड रेशो। क्या होता है? Effort to reward ratio. अब तुम बोलोगे क्या अकाउंट्स पढ़ा रहे हो, रेशो वेशो क्यों पढ़े हम? बोल रहा है कोई? कोई फॉर्मूला नहीं है इसका, नाम से ही क्लियर है। क्या समझ में आया?
मतलब कि इसमें जो रेशियो ये चैप्टर में ये रेशियो
हम्म, हाँ, मतलब बेसिकली यहाँ पर तुम्हें ये देखना है कि कहाँ पर हमारा एफर्ट कम लग रहा है और कम एफर्ट लगाकर जो हमारे मार्क्स हैं वो मार्क्स कैसे आ रहे हैं, ज्यादा आ रहे हैं। एफर्ट तो कम लग रहा है पर मार्क्स कैसे आ रहे हैं, मार्क्स ज्यादा आ रहे हैं। तो ये चीज बेनिफिशियल है या नहीं है? ये चीज बेनिफिशियल है। और कहीं कहीं पर आपका एफर्ट ज्यादा लगता है और मार्क्स कैसे आते हैं? अब मार्क्स कम आ रहे हैं इसका मतलब ये नहीं है कि आपके एफर्ट में कमी है। अब जब बोल ही दिया है कहीं पे कि अगर एक सब्जेक्ट में let's say example के लिए 20 चैप्टर्स हैं और वो सिर्फ और सिर्फ 30 मार्क्स क्यों, तो एफर्ट कितना ज्यादा है कि आपको 20 चैप्टर पढ़ना और मार्क्स कितने आ रहे हैं, 30। तो अगर हम अपने सब्जेक्ट की यहाँ पे बात करें तो जो हमने आईपीएल वाला पोर्शन देखा था उस वाले पोर्शन में कितने चैप्टर्स पढ़ने ओनली, तो हमारा एफर्ट कम है और मार्क्स कितने आ रहे हैं, और आपको पास होने के लिए कितने चाहिए? कौन कौन है जो ये 6 चैप्टर पढ़ के जाएगा? सिर्फ, सिर्फ, सिर्फ नहीं। हाँ, अगर तुम्हें ये लगता है कि सीएस में अगर तुमने 40 का अटेम्प्ट किया है और 40 में से 40 आ जाएँगे तो ये गलत फहमी में मत रहना, ऐसा कुछ नहीं होता है। अगर तुम्हारा पूरा आंसर 5 मार्क का आंसर है ना, वो 100% करेक्ट है ना, तब भी ये चांसेस है कि वो पूरे के पूरे 5 नहीं देंगे, वो 4 पे आके छोड़ देते हैं। क्यों? नहीं, नहीं होता राउंड ऑफ में। एग्जैक्टली पासिंग परसेंटेज क्या वो हर किसी को सीएस बनाना चाहते हैं क्या? तुम उनका ना माइंडसेट सोचा करो, वो तुम्हें पास करना नहीं चाहते हैं, तो तुम्हें क्या करना चाहते हैं? फेल करना चाहते हैं। तो तुम उनको रीजन दो कि नहीं, तू कितना ही ट्राई कर ले मुझे फेल करने का, पर मैं पास तो होके रहूँगी। और तुम उनको रीजन दो कि तुम तो पहले ही चाहते हो मैं फेल हूँ, और मैं भी तुम्हें रीजन दे रही हूँ कि हाँ मुझे फेल कर, फिर तुम खुश होएगा ना, एले मजा आ गया यहाँ पे। तो, तो इसीलिए इस सिचुएशन में हमें ये इस सब्जेक्ट में नहीं तो मैं सब सब्जेक्ट में मिल जाएगा। ऐसे पोर्शंस बने होते हैं ना कि कुछ 35 का हो गया, कुछ उसके बाद 20 का हो गया, इस तरीके से। तो यहाँ पर बेसिकली हमें क्या करना है, वो 6 चैप्टर्स तो बहुत अच्छे से करने हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि सिर्फ वो 6 चैप्टर्स कर रहे हैं, अगर ये माइंडसेट है तो अभी से निकाल देना, ठीक है। अच्छा, अब जो सेकंड वाला पोर्शन है आईपीएल, आईपीएल का मुझे फुल फॉर्म बताओ। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी लॉज, मीनिंग क्या होता है?
पहले सुना होगा ना, लग तो नहीं रहा। तुम मुझे ना एग्जाम्पल बता रहे हो, एग्जाम्पल नहीं पूछे मैंने, मीनिंग पूछा है जो बिजनेस को अफेक्ट करता है। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, अच्छा ये लॉज रिलेट करते हैं अपने घुटनों से। वेरी गुड, <laughs> कुछ लोग समझ गए। चलो, इंटेलेक्चुअल का मतलब होता है जो किससे कनेक्टेड है, हमारे दिमाग से कनेक्टेड है, ब्रेन से कनेक्टेड है, ठीक है। और कुछ का, हाँ, तो सब लोग अपने घुटने संभाल के बैठेंगे, किसी के घुटने को कुछ भी नहीं होना चाहिए, हमें एग्जाम देना है। <laughs> चलो, तो यहाँ पर हम लोग किसके बारे में बात कर रहे हैं, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के बारे में बात कर रहे हैं। तो जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है, इंटेलेक्चुअल किससे रिलेटेड होती है, अपने ब्रेन से, या हम कह सकते हैं अपने ह्यूमन माइंड से। अब एक बात बताओ, माइंड के ऊपर क्या तुम लॉ लगाओगे क्या? क्या सेंस होगा ये आईपीआर का? हम्म, चुरा ले, हाँ। अब देखो यहाँ पर आईपीआर से बेसिकली क्या होगा, तुमने, अच्छा एक बात तो, पहले तो प्रॉपर्टी क्या होती है, सबसे पहले चीज प्रॉपर्टी क्या होती है आईपीआर में, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है ना सबसे पहले तो। तो तुम ये बताओ कि प्रॉपर्टी क्या होती है। नहीं, प्रॉपर्टी का नॉर्मल मीनिंग, अच्छा संपत्ति, हाँ। अब तुम्हारा घर है, तुमसे कोई नहीं छीन रहा, <laughs> किसी को नहीं चाहिए। हाँ, अच्छा अच्छा, नॉर्मली क्या हम कह सकते हैं, मान लो कोई किसी का लैंड है या किसी का कोई घर है तो वो उसकी प्रॉपर्टी हो जाएगी। और तुम जाओ वहां पर, और जैसे अब ये प्रज्ञा वापस गई नेहा के घर पे और नेहा को बोलती है कि नेहा ये मेरी प्रॉपर्टी है, उठ यहाँ से निकल, गेट लॉस्ट। नेहा वैसे ही गुस्से में, एक तो ये बच गई पता नहीं कैसे, बीस तीस तो मैंने डंडे वंडे घुसाए इसको फिर भी, और अब आई है मेरी प्रॉपर्टी पे कब्जा करने के लिए। तो अब नेहा ने दिमाग चलाया अपना, घुटना चलाया मतलब, <laughs> और उसने वहां पे अब प्रज्ञा के साथ मारपीट नहीं की, क्योंकि उसको अल्टीमेटली क्या समझ में आ गया, यार ये मैं मारपीट कर लूंगी तो मेरे ऊपर क्या लग जाएगी, लॉ लग जाएगी। अब यहाँ पर गलती किसकी है इस सिचुएशन में, नेहा की है या प्रज्ञा की है? प्रॉपर्टी किसकी है?
प्रॉपर्टी यहाँ पर है नेहा की, और इस प्रॉपर्टी के ऊपर कब्जा करने के लिए कौन आई है? इस प्रॉपर्टी के ऊपर कब्जा करने के लिए आ गई है प्रज्ञा। अब नेहा ने क्या सोचा कि अब जो है ना मेरी गलती नहीं है, तो मैं फालतू खून खराबे करके जेल में नहीं जाऊँगी, बहुत सीएस मैंने जेल से कर लिया, अब मैं बाहर से करूँगी अपने रूम में, ठीक है। इस सिचुएशन में नेहा के पास क्या कोई रेमेडी अवेलेबल है? वो मारपीट के बिना भी प्रज्ञा को कुछ कर सकती है क्या? क्या? किसको? पुलिस को। क्या हम कह सकते हैं नेहा प्रज्ञा के ऊपर केस कर सकती है? क्योंकि नेहा को लॉ बेनिफिट प्रोवाइड कर रहा है। प्रॉपर्टी किसकी है? प्रॉपर्टी किसकी है? नेहा की। और उसके ऊपर तुमने एक वर्ड सुना क्या, ट्रेसपासिंग, जे जेल में पढ़ लिया क्या? हाँ हाँ। तो अब नेहा वहाँ पर आ गई थी बिना परमिशन के, और फिर वो क्या बोल रही थी? कब्जा वब्जा करने की बातें कर रही थी। तो अब यहाँ पर नेहा केस कर सकती है। क्यों? क्योंकि उसको कौन राइट प्रोवाइड कर रहा है? उसको लॉ राइट प्रोवाइड कर रहा है। तो क्या हम कह सकते हैं ये प्रॉपर्टी अभी कौन सी प्रॉपर्टी है? Physical property. ये प्रॉपर्टी कौन सी प्रॉपर्टी है? Physical property. तो अब इस सिचुएशन में नेहा के पास बेनिफिट है। तो अब यहाँ पर जो हमें प्रॉपर्टी को प्रोटेक्ट करने की बात करनी है, वो प्रॉपर्टी फिजिकल प्रॉपर्टी नहीं रहेगी, वो प्रॉपर्टी कौन सी प्रॉपर्टी रहेगी? Intellectual property. अब अभी हमने इंटेलेक्चुअल का मीनिंग क्या पढ़ा था? ब्रेन या ह्यूमन माइंड। इसका मतलब क्या हम हमारे माइंड को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, प्रज्ञा उसका दिमाग चोरी करके तो नहीं भाग जाएगी ना। यहाँ पर इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी का मतलब क्या है? एग्जैक्टली, आपने प्रॉपर्टी को क्रिएट किया है और आपने वो क्रिएट करने के लिए किसका यूज किया है? माइंड का यूज करा है, और ऐसी चीजें आपने बनाई है जो एक्सक्लूसिव आपकी प्रॉपर्टी है। हमने क्या बनाई थी पहले? फिजिकल प्रॉपर्टी। अभी हम क्या बना रहे हैं, कौन सी प्रॉपर्टी बना रहे हैं? इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, मतलब माइंड का यूज करके। अब let's say, अब कोई और का एग्जाम्पल लेते हैं, नेहा बोलेगी पीछे ही पड़ गई। हाँ, किसका नाम बताओ? निविया। क्या? निविया क्रीम। स्पेलिंग बताना, N V Y A. Innovative नाम है। हाँ निविया, ठीक है, एक सेकेंड, हाँ ले लो।
अच्छा वैसलीन। <laughs> ठीक है, अब सुनो, निव्या ने क्या सोचा कि है ना अब मैं यहाँ पर आई हूँ और यहाँ पर निव्या ने मेरी क्लास लेके उसको पता चल गया कि मैं यहाँ पे क्या करवाने वाली हूँ। हाँ, हवन तो नहीं बोल रहा था कोई, हवन नहीं है, हैंड रिटन नोट्स। अब है ना निव्या ने क्या सोचा, यार मैं अपने घर से अभी अभी निव्या क्रीम लगा के आई हूँ, अब मैं क्रीम लगाकर आई हूँ मेरे प्यारे प्यारे हाथों पे, और ये मुझसे इतनी मजदूरी करवाएँगी, इतना सारा लिखवाएँगी, तो अब इस सिचुएशन में मुझे नहीं लिखना है, लेकिन क्लास में बैठना है तो लिखना पड़ेगा। अब है ना इसने घर पे जाके क्या चलाया, अपना घुटना, सॉरी ब्रेन चलाया। इसने घर पे जाके अपना क्या चलाया, ब्रेन चलाया। ऑफेंड नहीं होना है, एग्जाम्पल है। हाँ, तो अपना क्या चलाया, ब्रेन चलाया, और इसने ब्रेन चलाकर एक मान लो टेक्नोलॉजी क्रिएट की, एक टेक्नोलॉजी क्रिएट की कि इसने अपने हाथ के साइज का ही ऐसे एक ग्लव टाइप का कुछ बनाया और पता नहीं कैसे कैसे क्या किया साइंटिस्टों की हेल्प लेके, और ये बैठी रहेगी और इसके बिहाफ पे कौन लिखेगा। अच्छा तुमने देखा था कोविड के टाइम पे, पता नहीं कब के टाइम पे एक ऐसा ना फेस मास्क आ रहा था कि वो फेस आपका पूरा छपा हुआ है उसके ऊपर, और वो आप आगे पहन लो, पीछे से आप सोते रहो और आगे से वो क्या दिखेगा कि आप क्लासेस ले रहे हो। देखा था तुमने? तो मान लो इस टाइप से उसने क्या किया, एक हैंड बना लिया जो ऐसे क्या लग रहा है कि वो चल रहा है, और वो हमेशा पीछे ही बैठती थी ताकि मैं चेक नहीं करके आऊँ जाके, और वो ऐसे क्या लगता था कि वो चल रहा है, लेकिन वो एक्चुअली अपने दोनों हाथ एकदम सेफली क्रीम व्रीम लगाकर बैठी हुई है, ठीक है। तो ऐसे करके उसने क्या बनाई, एक इनोवेशन बनाई, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ चोर लोग थे जिन्होंने देख लिया कि इसने ऐसा ऐसा कुछ बनाया है, और उनको पहले से ही पता था कि कुछ बनाने वाली है क्योंकि ऐसे नहीं चाहती है नोट्स बनाना। और वो लोग, ये दोनों कौन कौन, श्वेता और पीछे कौन कौन, निकिता, ठीक है। आप फिर पीछे से श्वेता और निकिता, उल्टा स्पेलिंग लिख दी मैंने, ठीक है। तो यहाँ पे नीतिका भी है क्या? <laughs> अच्छा हाँ, तो यहाँ पे श्वेता और निकिता ये लोगों ने देख लिया उसको। अब इनको क्या लगा, हम तो इससे बड़े आलसी हैं, और इतने बड़े आलसी हैं कि हम दिमाग भी नहीं चलाएँगे ना कोई इनोवेशन करेंगे, चोरी करेंगे <laughs> हम तो चोरी चकारी करेंगे। अब ये ऐसे पीछे से छुप छुप के देखने लग गए और इन्होंने क्या ट्राई किया, अब इसने बहुत ही सेफली रख रखा था तो ये चोरी तो नहीं कर पाए, पर इनको समझ में आ गया कि अच्छा बनाते ऐसे हैं और ऐसे ऐसे करके वर्क करता है, ठीक है। अब ऐसे करके दोनों घर गई और इन्होंने सेम टू सेम बना लिया और वो अगले दिन लेकर आई। अब निव्या को तो दिखाई दे गया, कि ऐसे ऐसे तो मेरी इनोवेशन है, मेरी इनोवेशन पे दूसरे लोगों के घुटने कैसे काम कर गए, मैं अलाउ नहीं करूँगी ये चीज। अब निविया क्या करे? अब निविया ने कॉन्ट्रैक्ट किया नेहा के साथ, नेहा डंडा लेके आ, मैं बताऊँगी इनको, और एक ग्लव पहन के डंडे पे लगाना ताकि फिंगरप्रिंट्स भी नहीं आएँगे। नहीं, ऐसा नहीं, लीगल तरीका कुछ होना चाहिए, नहीं होना चाहिए। पहले तो ये बताओ गलती निविया की है या इन दोनों की है? अच्छा हाँ बोल रही है, अच्छा मतलब दूसरों की गलती में पहले दिखाई देगी। हाँ तो आप बताओ यहाँ पे सबसे पहले तो गलती किसकी है? जिन्होंने चोरी करी है। लेकिन ये उसने बिल्कुल ठीक बोला, आप अगर जैसे मान लो वो प्रॉपर्टी, अगर हम पहले वाला एग्जाम्पल लें, अगर वो प्रॉपर्टी नेहा के नाम पे रजिस्टर्ड नहीं होती, वहाँ कुत्ते घूम रहे होते, और फिर नेहा बोलती प्रज्ञा को कैसे आ गई, मेरी प्रॉपर्टी है, तो तब वो अलाउ करते, केस को नहीं करते। पर वो प्रॉपर्टी, अरे वो प्रॉपर्टी नेहा के नाम पे क्या है, रजिस्टर्ड है ना। अब वो रजिस्टर्ड है, इसी सिचुएशन में यहाँ पर वो प्रज्ञा के ऊपर केस कर सकती थी। तो यहाँ पर भी सबसे पहले ड्यूटी, सबसे पहले ड्यूटी हम किसके ऊपर लगाएँगे? निव्या के ऊपर लगाएँगे। क्या चीज की ड्यूटी लगाएँगे? कि तुमने जो अपना ह्यूमन माइंड है उसको यूज करके क्या किया है, कोई इन्वेंशन किया है, इनोवेटिव कोई चीज बनाई है, तो सबसे पहले आप उस इन्वेंशन को क्या करो, सेफ गार्ड करो। यानी आप उसके ऊपर क्या करो, अपना राइट सिक्योर करो। आप उसके ऊपर क्या करो, अपना राइट सिक्योर करो, करेक्ट। अब आपने अपना राइट ले लिया उसके ऊपर, अब क्या हम कह सकते हैं कि वो रजिस्टर्ड है, तो अब ये जो इन्वेंशन था ये प्रॉपर्टी बन जाएगी। अब ये इन्वेंशन प्रॉपर्टी, अभी तक ये प्रॉपर्टी नहीं थी, ये ऐसे रैंडम था, अब ये इन्वेंशन क्या बन जाएगी, प्रॉपर्टी बन जाएगी। ये किसकी प्रॉपर्टी बन जाएगी अब, ये नेविया की प्रॉपर्टी बन जाएगी। और अब अगर तुम दोनों ने की चोरी चकारी या फिर सेम कॉपी पेस्ट, अब नेविया के पास में राइट है कि वो तुम्हारे ऊपर क्या कर सकती है, केस कर सकती है, क्योंकि अब वो प्रॉपर्टी है। अब मुझे एक चीज बताओ, ये जो प्रॉपर्टी है ये प्रॉपर्टी फिजिकल प्रॉपर्टी है या ये प्रॉपर्टी क्या है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है? इंटेलेक्चुअल, क्योंकि यहाँ पे उसके आइडियाज जो हैं, जो उसने इन्वेंशन किया है उसके ऊपर वो राइट ले रही है, किसी लैंड या बिल्डिंग के ऊपर राइट नहीं ले रही है, या वो उस ग्लव के ऊपर राइट नहीं ले रही है, उसने अपने दिमाग का जो आइडिया यूज करके वो चीज बनाई है ना, वो उसके ऊपर राइट ले रही है। तो क्या मैं इस प्रॉपर्टी को इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी बोल सकती हूँ?
और ये इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को तुम जैसे चोर चोरी नहीं करें, इसके लिए हमें क्या चाहिए? प्रोटेक्शन चाहिए। तो इसके लिए क्या मैं कह सकती हूँ कि मैंने जो, अब बताओ डेफिनेशन कैसे बनेगी। मैंने जो क्या बनाए हैं, मैंने जो रूल्स बनाए हैं एंड क्या बनाए हैं, रेगुलेशंस बनाए हैं। मैंने क्या बनाया है? कुछ रूल्स एंड मैंने क्या बनाया है? कुछ रेगुलेशंस। ये जो मैंने रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाए, अच्छा हम डेफिनेशन आगे क्या लिखते हैं, क्यों बनाए हैं? फॉर्मुलेटेड टू, फॉर्मुलेटेड टू प्रोटेक्ट बोल लो या रेगुलेट बोल लो, क्या चीज? फॉर्मुलेटेड टू प्रोटेक्ट या फिर रेगुलेट। अब मुझे यहाँ पे प्रॉपर्टी को प्रोटेक्ट करना है, पर वो कौन सी प्रॉपर्टी है? इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है, और आपको उसको प्रोटेक्ट करना है। तो जो ये आपने रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाए, इनको मैं क्या बोलूंगी? कौन सी लॉ? इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी लॉ। इनको मैं क्या बोलूंगी? इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी लॉ। ये तुम्हें लिखना था, तुमने इकोनॉमिक लॉ लिखा है, आप कॉपी लाए हो तो वो इकोनॉमिक लॉ भी लिखना है और ये, ये भी लिखना है। ये लिखा है, लिखो। अच्छा फर्स्ट पेज पे सबको पहले जो अपना ये इंडेक्स था ना वो भी लिखना है, बार बार तुम बुक नहीं ओपन करोगे। रुको एक सेकेंड। हाँ
ये इसरो के अंदर आपकी
वो कमर्शियल और वो वाली, हाँ उसके नीचे तुमने ये ऐसे बनाए हैं पोर्शंस, ये बनाओ पहले। चैप्टर के आगे नहीं बोला है मैंने, ये सब्जेक्ट के इंट्रोडक्शन के लिए बोला है। सुनो इस तरीके से लिखना है। सबसे पहले ये हेडिंग बनाओ, ईसी आईपीएल, और ये कितने मार्क्स का है? हंड्रेड मार्क्स का है। एंड then इसके दो पार्ट्स, पार्ट ए में economic and commercial laws and then part B में Intellectual property laws. हम्म, एक सेकंड रुको। चैप्टर से पहले भी मीनिंग लिखना है जो अभी हमने डिस्कस किया था इकोनॉमिक लॉज में। अपने आप ट्राई करोगे? नहीं? किसमें? लिस्ट में? हाँ हाँ, और क्या, बस वही है ना, वो ना दिसंबर तक छूटा ही रहता। अगर मैं होमवर्क दे देती ना तो होमवर्क वैसे ही रहता, दिसंबर में करते तो क्या ही करते। लिख लिया ये? ठीक है, अब इकोनॉमिक लॉज में लिखो, अपने आप बताओ, जल्दी करो। अभी लिखा था हमने इकोनॉमिक लॉ मतलब इकोनॉमिक लॉ। हाँ, इसमें लिखो rules and regulations, rules and regulations, क्यों लड़ाई कर रहे हो? Rules and regulations formulated to, rules and regulations formulated to regulate and control, regulate and control कौन सी एक्टिविटी? इकोनॉमिक एंड कमर्शियल भी है ना यहाँ पे, कमर्शियल भी किससे रिलेट करता है? बिजनेस से रिलेट करता है। Economic and commercial activity, economic and commercial activity. अच्छा, यहाँ पर हमने इसके तीन पार्ट्स बनाए थे क्या इकोनॉमिक एक्टिविटी के? कौन कौन से? प्रोडक्शन, डिस्ट्रीब्यूशन एंड थर्ड है कंजम्पशन।
ठीक है, अब इंटेलेक्चुअल का ट्राई करोगे? बोल दो नो। स्ट्रेट फॉरवर्ड बच्चे ना, नहीं करेंगे तो नहीं करेंगे, हम आपको झूठी उम्मीदों में रखना ही नहीं चाहते हैं। <laughs> अच्छा डन, चलो, किस किसने आईपीआर लिखना ट्राई किया? लिख लिया? एक्सेलेंट। और जिस जिसने नहीं लिखा है उनके लिए मैं लिखूं? नहीं, मुझे इतनी उम्मीद थी कि हम ये बोल दे कि नहीं हम घर पे ट्राई कर लेंगे, आप क्यों लिख रहे हो <laughs> रिमेनिंग वाले। लेकिन चलो ठीक है, अभी बिगिनिंग है तो ओके। <laughs> लिखो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी लॉज में। अच्छा स्टार्टिंग तो बताओ अपने आप से। हाँ बिल्कुल, rules and regulations formulated to, rules and regulations formulated to regulate and control and protect, basically protect important है यहाँ पे। कौन सी property? Intellectual property, intellectual property. अच्छा इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी जो है, क्या हम उसे कह सकते हैं क्रिएशंस ऑफ ह्यूमन नी? बहुत देर लगी रियलाइज करने में। Creations of human mind. अच्छा एक बात बताओ, जो तुमने बिगिनिंग में एग्जाम्पल्स बताए थे, लिखो एक बारी। हम्म, हाँ, इंटेलेक्चुअल जो प्रॉपर्टी हमने यहाँ पे लिखा है ना, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के तुम एग्जाम्पल्स करके लिख सकते हो।
हाँ बताना क्या क्या एग्जाम्पल्स होते हैं। अच्छा, जो हमने एग्जाम्पल लिया था वो हैंड ग्लव वाला, क्या हम कह सकते हैं वो एक टाइप का इन्वेंशन है? तो इन्वेंशन पे आप क्या लोगे? कॉपीराइट नहीं, नहीं, पेटेंट। इन्वेंशन पे हम लोग लेते हैं पेटेंट। हाँ सब बोल दिए, एक तो लगेगा। ये डिटेल में तो हम अपने चैप्टर से बात करेंगे, अभी हम ओनली नाम लिख रहे हैं। अच्छा, जैसे नेम वगैरह है, तो अब अगर ये निविया बिजनेस करती है तो क्या वो अपने नाम पे ले सकती है? अच्छा, तो पेटेंट हो गया, ट्रेडमार्क हो गया, इसके अलावा कॉपीराइट। तुम देखते होगे जो यूट्यूबर्स होते हैं, अगर वो कोई सॉन्ग वगैरह प्ले कर देते हैं तो उनके ऊपर क्या आ जाता है? कॉपीराइट का आ जाता है। तुम देखा टेलीग्राम चैनल्स होते हैं, वो चोरी कर करके पायरेटेड मूवीज डालते हैं और फिर दो दिन बाद क्या जाता है, this channel is deleted due to copyright infringement. तो वो सारी चीजें किसमें आ जाएँगी? म्यूजिक हो गया आपका, नॉवेल्स वगैरह हो गई, राइटिंग्स वगैरह हो गई, वो सब कुछ किसमें आ जाते हैं? कॉपीराइट में आ जाते हैं। ठीक है, तो पेटेंट हो गया, ट्रेडमार्क, कॉपीराइट। इसके अलावा एक होता है हमारा डिजाइन, एक क्या होता है? डिजाइन, और एक होता है geographical indication. Design and then geographical indication. ठीक है, तो ये जो है ना, ये दोनों बाद में बात कर लेंगे। बेसिकली डिजाइन अगर अपने नाम से देखें, किसी भी प्रोडक्ट है और उसकी आपने कोई टाइप की क्या बनाई है, एक यूनिक सी डिजाइन बनाई है, तो आप उस पर भी क्या ले सकते हो, प्रोटेक्शन ले सकते हो। और ज्योग्राफिकल मतलब एरिया से कनेक्टेड, कि ये अगर इस एरिया से आ रहा है तो उसका आप लोगे। अब कैसे वो हम बाद में बात करेंगे, पर क्या सबको इंट्रोडक्शन क्लियर है? किसका? ईसी, ईसी क्या था? इकोनॉमिक एंड कमर्शियल लॉज, और सेकंड क्या है? इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी लॉज। ठीक है, चलो कल से हम लोग फाइनली अपना चैप्टर स्टार्ट करेंगे। Okay, thank you.